आपको एक मजेदार वीडियो दिखाने जा रहे हैं ये खास वीडियो कांग्रेश के पूर्वध्यक्ष राहूल गांदी से जुड़ा है इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कैसे उनकी ही पार्टी के मुखमंत्री उनको मूर्ख बनाते नजरा रहे हैं आपने अक्सर सोशल मीडिया पर कांग्रेश के पूर्वध्यक्ष राहूल गांदी पर बने मीम्स और पोष्ट देखी और सुनी होंगी वीपक्ष उन पर तरह तरह के तंज कसता है इस वार बे वीपक्ष के कारण नहीं बलकि उनकी ही पार्टी के मुखमंत्री के कारनामों क की वज़े से सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहे हैं ये बाकया राहूल गांदी के पुडूचेरी दवरे के दवरान हुआ सत्तरै फरबरी को राहूल गांधी पुडूचेरी पहुँचे उन्होंने एक रैली को सम्भोधित किया उसके बाद कांग्रेस नेता ने मचवारों से बातचीत की उनसे अपने दिल की बात कही और उनकी समस्याएं जानी मचवारों से बातचीत का पीडियो सोशल मीडिया वीडियो में रहूल गांधी एक महिला से बात करते दिखाई दे रहे हैं महिला रहूल गांधी से अपनी समस्याएं इस्थानिय भासा में बताती नजरा रही है अब रहूल बाबा को पुरूचेरी की इस्थानिय भासा तो आती नहीं ऐसे में उनके समझाबन दास बने पुरूचेरी के मुखमंतरी बी नारायन सामी बातचीत के ट्रांसक्रिप्ट के मुताबिक महिला ने रहुल गांदी से कहा कि तूफान आने के बाद हमें कोई मदद नहीं मिली यहां तक कि साइकिलोन के बाद मुखमंत्री हमें देखने तक नहीं आये अपनी बुराई देख समझाबन दास बने नारण सामी ने तुरंत उल्टा गेम खेल दिया उन्होंने महिला की बात को पलटते हुए राहुल बाबा को समझा दिया कि महिला कह रही है कि निवार साइकिलोन के दौरान मैं यहां आया था मैंने यहां के लोगों की मदद की थी यह महिला यही बता रही है यह हमारी पार्टी की तारीप कर रही है मुखमंत्री के इस जूट को वहां मौझूद कांग्रेसी पचा नहीं पाए और खिल खिला कर हसने लगे और तालियां भी बजाने लगे वीडियो बाइरल होने के बाद पुडूचेरी के मुखमंत्री राहूल गांदी के सामने जूट बोलने को लेकर खिर गये हैं। बाटक से राज सवा सांसत राजीव चंदर सेकर ने भी ट्वीटर पर वीडियो शेर करते हुए राहूल गांदी और नाराने सामी को गेरा। खबरों का सिसिला जारी रहेगा। देखते रहिए जन्परबाद। नमस्कार।